RD SHARMA solution देख रहे हैं, CLASS 12 है ये। CHAPTER 6 Determinants, एक्सरसाइज है 6.2। Evaluate the following determinants. अब ये सारे के सारे जो इसमें अलग-अलग पार्ट्स दिए हैं ऑलमोस्ट सेम है, और करना कैसे है मैं आपको एक प्रॉपर बताऊंगा, बाकी हम जो भी जैसे ये है इसको अलग से देखेंगे या इसको अलग से देखेंगे। चलिए मैं आपको बताता हूँ करना क्या है। पहला ये है कि अगर आपके पास इस तरीके से एक डिटर्मिनेंट या फिर मैट्रिक्स है जिसका डिटर्मिनेंट निकालना है, तो पहला काम होता है कि हमको ये देखना कि किस रो और किस कॉलम से खोलेंगे। जिस रो और जिस कॉलम में ज़्यादा ज़ीरोज़ होंगे उससे हम नॉर्मली खोलते हैं, या जिसमें थोड़े से, अ, ऐसे नंबर्स होते हैं जिसको, जिसका मल्टीपल इजी होता है उसको खोलते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर इसको इक्वेट करूँ मैं तो आपका ये बनता है ए, ये फ-, एक रो, दो रो, तीन रो, ये पहला कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम। तो आपका हो गया ये A one one, A one two, A one three, ये आपका हो गया A two one, A two two, A two three, ये हो गया A three one, A three two, A three three. ये मैंने क्यों बताया, इसलिए बताया क्योंकि जब हम इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो जैसे हम इसको खोलेंगे या इसको लेते हैं, इसको लेते हैं, तो हमको ये देखना पड़ेगा कि इसके आगे क्या साइन आता है। तो साइन का बिल्कुल ईजी तरीका है कि जो भी जैसे आप इस रो से खोलते हैं, मान लीजिए सेकंड रो से खोलते हैं, तो आपको ये देखना है कि ये इसके ऊपर, इसके आगे साइन जो आएगा वो आएगा minus one to the power I plus J. I और जे क्या है, रो और कॉलम। तो अगर आप इस रो से खोलते हैं तो यहाँ माइनस आएगा, यहाँ प्लस आएगा, यहाँ माइनस आएगा, ध्यान रहेगा क्योंकि ये ऑड है, ये ऑड है। माइनस वन टू द पावर हमेशा जो इवन होता है वो वन मिलेगा आपको, और minus one to the power odd जो होगा वो आपको माइनस वन मिलेगा। ठीक है जी। अब हम इसको करते हैं, ये वाला, ये एक दो तीन चार पाँच छः, एक, एक जैसे, तो मैं केवल ये वाला करता हूँ, बाकी छः आप अपने आप करेंगे। अ, थर्ड वाले को देख लेंगे और सेवन्थ वाले को देख लेंगे क्योंकि ये अलग है। चलिए, तो पहला क्या करना है आपको, इस रो से खोलेंगे, अभी इस रो से खोलेंगे। तो अब देखिए कैसे करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे आप वन, फिर लिखेंगे थ्री और फिर लिखेंगे फाइव। अब इसमें साइन देखना है क्योंकि ये इवन है तो वन ही रहेगा, ये ऑड हो गया यहाँ पर माइनस वन टू पर ऑड, तो यहाँ माइनस लगा दीजिए। उसके आगे अब आपको करना ये है, यहाँ प्लस आएगा, करना ये है कि जो भी ये नंबर है इसका रो और कॉलम देखना है और उसके नंबर छोड़ देने, बाकी सब लिख देने। जैसे यहाँ पर छः दस ग्यारह अड़तीस आएगा, छः दस ग्यारह अड़तीस। इसी तरीके से यहाँ पर आप जब थ्री देखेंगे तो इस रो और इस कॉलम को छोड़ देंगे जिसमें थ्री आता है, टू थर्टी वन, और टेन थर्टी एट यहाँ पर लिख देंगे। ओके, इसी तरीके से आप पाँच पे आ जाइए, ये पाँच है तो ये रो और ये कॉलम को छोड़ दीजिए, ये वाले नंबर्स लिखेंगे two six thirty one eleven. तो जब आप टू बाई टू मैट्रिक्स में आते हैं, मान लीजिए आपका मैट्रिक्स ये ए बी सी डी इस तरीके से है, तो इसका डिटर्मिनेंट होता है A D minus B C. Okay, इसका भी यही करेंगे, six into thirty eight minus ten into eleven. इसको देख लेते हैं, ये two into thirty eight minus ten into thirty one, ये आपका आएगा two into eleven minus six into thirty one. पहले इसको निकाल लेते हैं। ये जो आपका आएगा ये दो सौ अट्ठाईस आएगा, ये एक सौ दस आएगा। मैं माइनस कर देता हूँ, ये डायरेक्ट आपका वन वन एट आ रहा है। ये two into thirty eight seventy six होगा, टेन इंटू थर्टी वन तीन सौ दस होगा, तो इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका direct minus two thirty four आ जाएगा। ये आपका है टू इंटू इलेवन यानी कि ट्वेंटी टू और माइनस ये आपका six into thirty one, six into thirty one आपका आ रहा है वन एटी सिक्स। इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका आएगा माइनस वन सिक्सटी फोर, ये हो गया। अब ये आपके वन था, वन इंटू ये माइनस थ्री था और ये आपका प्लस फाइव था, ये हो गया। जब ये कर लेंगे तो फाइनल आप कैसे लिखेंगे, इसका जो भी कैलकुलेशन का रिजल्ट आता है वो आपका फाइनल होगा। यानी कि ये आपका एक सौ अट्ठारह हो गया, ये माइनस थ्री इंटू ये माइनस माइनस प्लस हो गया, three into two thirty four आपका सेवन हंड्रेड एंड टू आता है। यहाँ पर आप माइनस ले आएंगे क्योंकि ये माइनस है, five into one sixty four, ultimately one one eight plus seven zero two और माइनस एट ट्वेंटी लिखेंगे। ये आपका देखेंगे, इसको जोड़ेंगे तो आपका एट ट्वेंटी आएगा, ये भी आपका एट ट्वेंटी है और दोनों जीरो हो जाएंगे। क्लियर? ये सारे बाकी कर लेंगे आप, तरीका ये है। तो इसको मैं दिखा भी देता हूँ आपको, क्योंकि कई ऐसे सवाल हैं जो आपको अगर खुद कर रहे हैं कोई परेशानी आती है तो एक आप यहाँ पर एक आइडिया ले सकते हैं। अब हम कर रहे हैं थर्ड वाला, थर्ड का भी बिल्कुल सेम है, इसमें कोई अलग नहीं होगा। ये ए एच जी है, ये एच बी एफ है और ये जी एफ सी है। तो फर्स्ट रो से ही खोलते हैं नॉर्मली हम लोग। यहाँ पर ए लिख दीजिए, यहाँ ए लिख दीजिए, यहाँ माइनस एच लिख दीजिए और यहाँ जी लिख दीजिए, ये हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर क्या आएगा, जिसमें भी ए आता है इस रो और कॉलम में उसको छोड़ देंगे, बाकी को लिख देंगे बी एफ एफ सी, ठीक है जी, माइनस एच। यहाँ पर क्या आएगा, इस रो और इस कॉलम को छोड़ देंगे, एच जी और एफ सी आ जाएगा। फिर यहाँ प्लस जी, इस रो इस कॉलम को छोड़ देंगे तो आपका एच बी और जी एफ आ गया। यहाँ क्या बना आपका ए B C minus F square, यहाँ क्या बना आपका? H C minus F G plus G into H F minus G B, right. अब मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको, A B C minus A F square minus H square C plus H F G plus H F G और माइनस ये बनेगा जी स्क्वायर बी। बस इसको रीअरेंज कर दीजिएगा, ए बी सी यहाँ ले लीजिए, दो F G H F G हो गया तो two F F G H या एच एफ जी कर दीजिए, minus A F square ये माइनस सी एच स्क्वायर तो माइनस बी जी स्क्वायर, ये आपका फाइनल आ जाएगा। इसमें कोई भी चीज़ हमने की नहीं, सिंपल सिंपल था ये, यानी कि इसमें कोई भी ट्रिक नहीं है, बस न, कहीं भी ज़ीरो नहीं हुआ, कहीं भी कोई कैंसलेशन नहीं हुआ। बाकी मैं आप स्किप कर रहा हूँ, ये आप आराम से कर लेंगे। अगर आपको कोई परेशानी आती है यहाँ पर आप एक एक व्यू आपको मिल जाएगा। ठीक है जी, अब एक काम करते हैं कि इस वाले को करते हैं, ये वाला सेवेंथ वाला करेंगे ना, ये वाला भी आप कर लेंगे। सीधा सेवेंथ पे पहुंचते हैं। सेवेंथ पे क्या करना है, काम वही है। अब इसमें अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, देखिए पहले इसको समझना होगा आपको, क्योंकि अगर आप ये वाला पहली बार कर रहे हैं तो थोड़ी सी इसमें पहली बार मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ। ये आपका four by four, four cross four matrix था जिसका डिटर्मिनेंट निकालने जा रहे हो। तो इस नंबर को छोड़ दीजिए, आप कल कॉन्सेप्ट समझिए, कैलकुलेशन तो आप कर ही लेंगे। अगर आइडिया है आपको कैसे करना है तो ये ज़्यादा ज़रूरी है। इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप कर सकते हैं। अब आप देखिए, इसको मैं इक्वेट कर रहा हूँ किससे, ये एक दो एक दो तीन और चार, चार रोज है और एक दो तीन और चार कॉलम्स है इसमें। ये हो गया आपका A one one, A one two, A one three और A one four, A two one, A two two, A two three, A two four, A three one, A three two, A three three, A three four, A four one, A four two, A four three, A four four. अब इसमें यह हो गया कि जिस जिस भी रो और कॉलम से आप खोलेंगे इसमें आपको देखना पड़ेगा कि साइन क्या आ रहा है। साइन हमेशा minus one to the power I plus J होता है, और आई प्लस जे क्या है, ये रो और कॉलम, इसीलिए मुझे ये लिखना पड़ा। तो अगर मैं इसको फर्स्ट रो से खोलता हूँ तो देखिए A one one, one one, one plus one क्या होता है टू, और minus one to the power two one होगा। तो पहले यहाँ पर आप लिख देंगे वन, फिर आप यहाँ लिख देंगे ये यहाँ पर ए वन टू, क्योंकि ये वन प्लस टू ऑड है तो इसके आगे आ जाएगा माइनस थ्री, ठीक, ये नाइन, ये वन थ्री है, ए की पावर मतलब आई की पावर वन प्लस सी यानी कि आई की पावर फोर आएगा, तो इसको आप डायरेक्ट लिख देंगे, ये वाली वैल्यू क्या है आपकी नाइन, तो यहाँ प्लस नाइन लिखेंगे आप। और फाइनली जब आप यहाँ पर आएंगे सत्ताईस, तो इसमें आपको करना पड़ेगा क्योंकि ए वन फोर है, वन प्लस फोर होता है फाइव, यानी कि ऑड आएगा तो नेगेटिव लिख देंगे। क्लियर हो गया? ऐसे ही सबके लिए करेंगे, कोई किसी भी रो कॉलम से खोलते हैं तो ऐसा किया जाएगा। ये क्लियर हो गया। बस बाकी सब चीज़ें वैसी करनी है जैसे हमने अभी तक की। अब यहाँ पर, यहाँ पर क्योंकि ये फोर बाय फोर मैट्रिक्स है तो इसके अंदर आपका थ्री बाय थ्री आएगा। एक एक को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर वन, अब इस रो और इस कॉलम को छोड़ देंगे, यानी कि ये रो ये कॉलम छोड़नी है, बाकी लिख देना नाइन सत्ताईस एक, ये आएगा सत्ताईस एक तीन, ये आपका आएगा one three nine. Minus three पे आ जाइए, इस रो और इस कॉलम को छोड़ दीजिए तो ये आपका थ्री सत्ताईस और एक नाइन वन थ्री और सत्ताईस थ्री नाइन। अब इस नाइन पे आ जाइए, इस रो और इस कॉलम को छोड़ दीजिए, ये आपका आएगा three nine A one nine twenty seven three और twenty seven one nine minus twenty seven. अब इसमें इस रो इस कॉलम को छोड़ देंगे, ये आएगा पूरा, तो थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन, ये नाइन ट्वेंटी सेवन वन और ट्वेंटी सेवन वन थ्री। अब ये थ्री बाई थ्री ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ आपको कैसे करना है, ये आप कर लेंगे, आई होप ये आप कर लेंगे। बस ये जो आएगा इसको वन से मल्टीप्लाई करना है, इसका जो डिटर्मिनेंट आएगा थ्री से मल्टीप्लाई करना है, इसका डिटर्मिनेंट नाइन से और इसका डिटर्मिनेंट सत्ताईस से, और फाइनल जो आंसर है वो रीचेक कर लीजिएगा, ये five one six three two zero आना चाहिए, ये आंसर आएगा, राइट। तो होपफुली आप ये समझ गए होंगे कैसे करना है। Without expanding show that the value of each of the following determinants are zero. अब यहाँ पर आएगी प्रॉपर्टीज, हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज हैं डिटर्मिनेंट की, वो हम लगाएंगे और बगैर इसको खोले हुए, खोलेंगे नहीं, यही बता देंगे कि इसका आंसर क्या है। आंसर जीरो है। देखिए सबसे पहला मैं कर रहा हूँ पहला वाला, और आप ध्यान से देखिए मैं क्या करने जा रहा हूँ इसमें। ये है एट टू सेवन, यह है बारह तीन पाँच और यह है सोलह चार और तीन। अब इसको बहुत ध्यान से देखिए, ये एट ट्वेल्व सिक्सटीन, इसको हम कैसे लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं एट को लिख सकते हैं, क्योंकि अगर दो रोज या दो कॉलम एक जैसे हो गए तो इसका मतलब ये डिटर्मिनेंट जीरो हो जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं फोर इंटू टू, इसको हम लिख सकते हैं फोर इंटू थ्री, इसको लिख सकते हैं फोर इंटू फोर। तो अब फोर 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 कॉमन आ गया, तो अब इसे फोर बाहर ले लेंगे, यानी कि फाइनली क्या आएगा, फोर हमने बाहर लिया तो यहाँ क्या आएगा टू थ्री फोर, ये टू थ्री फोर ऑलरेडी था, और सेवन फाइव थ्री। आप देखिए ये कॉलम और ये कॉलम एग्जैक्टली सेम है, और जो कॉलम जब सेम होते हैं तो इसका मतलब ये जीरो हो जाएगा। आप करने, करना भी चाहे तो आप क्या कर सकते हैं, आप सीधा आप ये बता सकते हैं कि कॉलम वन में हम चेंज कर रहे हैं column one minus column two, तो क्या हो जाएगा इससे, इन दोनों को माइनस भी करते हैं तो आपका क्या आएगा, two minus two zero, three minus three zero, four minus four zero, two three four, seven five three. अब जब आपका पूरा एक कॉलम ही जीरो है तो बाकी सब जीरो आ जाएंगे, है ना, चाहे फोर से मल्टीप्लाई करें चाहे किसी से भी करें। अब सेकंड लेते हैं, ये है आपका, नेक्स्ट में ले रहा हूँ ये वाला। और इसमें देखिए क्या बनता है आपका, ये ले लिया हमने, ये है सिक्स थ्री टू और टू माइनस वन टू और माइनस टेन फाइव टू। अब इसमें क्या आपको कुछ ऐसा लग रहा है कि हम कुछ ऐसा कर सकते हैं कि हमारे पास वैल्यू आ जाए, है ना? देखिए सबसे पहली बात तो ये कि ये दोनों एक, एक जैसे, तीनों एक, ये कॉलम में हर एक वैल्यू एक जैसी है। और क्या हम किसी तरीके से ऐसा कुछ डिवीजन कर लें या ऐसा कुछ कर लें जिससे हमें आ जाए वैल्यू इस तरीके से आ जाए। अब मैं आपको करके दिखाता हूँ इसमें दो तरीके, मतलब मल्टीपल तरीके हो सकते हैं। एक तरीका मैं बता रहा हूँ, एक तरीका और है। जैसे ये जो पूरा है इसको हम कैसे लिख सकते हैं, सिक्स को कैसे लिख सकते हैं, टू इंटू थ्री, टू को कैसे लिख सकते हैं, two into one, minus ten को कैसे लिख सकते हैं, टू इंटू माइनस फाइव लिख सकते हैं। अब टू कॉमन ले लीजिए, इससे दो बाहर ले लेंगे तो क्या बनेगा आपका थ्री, ये आपने बाहर लिया थ्री और ये लिया आपने टू और ये लिया आपने माइनस फाइव, ओके। अब इसमें एक थोड़ी सी एक ये माइनस थ्री है, ये माइनस थ्री है, तो आपका थ्री टू माइनस फाइव, यहाँ क्या बना माइनस थ्री माइनस वन और फाइव, ये टू टू टू। अब आपको करना क्या है, ये कॉलम वन है, ये कॉलम टू है, आप कॉलम वन में चेंज करिए, column one plus column two, तो क्या आएगा two into three minus three zero, two minus one, two minus, ये इसमें हमने टू कॉमन लिया तो one, one, one minus one zero, minus five plus five zero, यहाँ क्या बना आपका माइनस थ्री और माइनस वन और फाइव और टू टू टू। और इसमें देखिए पूरी की पूरी कॉलम ही जीरो है तो इसका मतलब जीरो हो जाएगा। अब दूसरा तरीका ये है कि ये कॉमन लेने की जगह आपको ये टू हमने बाहर लिया ना, दूसरा तरीका आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। जैसे सी वन में अगर हम चेंज करते हैं C one plus two C two, मतलब इसको हम ट्वाइस करते, इस वाले कॉलम को टू से मल्टीप्लाई करते और इससे जोड़ देते तो बात सेम ही है, या तो इसका टू बाहर निकाल लीजिए या इससे इसको टू से मल्टीप्लाई करके इससे ऐड कर दीजिए, आना वही है। नेक्स्ट वाला हम कर रहे हैं ये वाला one by A one by B one by C और ये सारी चीज़ें, तो इसको कैसे करेंगे इसका तरीका देखिए। आ, इसके मल्टीपल तरीके हो सकते हैं, लेकिन सबसे आसान तरीका ये हो सकता है कि आप किसी तरीके से किसी तरीके से दो कॉलम को या दो रो को एक जैसा बना दीजिए, राइट। आप देखिए मैं क्या कर रहा हूँ इससे, यहाँ पर हम क्या करेंगे कि इसको सबको हम इस वाले को ए से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसको करेंगे बी से और इसको करेंगे सी से। फर्स्ट रो को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, मतलब कॉलम वन में ए से मल्टीप्लिकेशन, कॉलम बी में बी से मल्टीप्लिकेशन, यहाँ सी से मल्टीप्लिकेशन। तो क्या क्या आ रहा है देखिए, मतलब बेसिकली हमने क्या किया, कॉल कॉलम या ये कहें कि कॉलम वन में हम चेंज करें, column one will be column one या रो रो में मल्टीप्लाई करें, रो वन बराबर रो वन इंटू ए, इस तरीके से रो टू बराबर रो टू इंटू बी, और रो थ्री में रो रो थ्री इंटू सी। लेकिन जब ये हम करेंगे तो अगर मल्टीप्लाई करना है तो आपको वही चीज़ बाहर भी ले लेनी पड़ेगी, राइट। कहने का मतलब ये है कि आपको मल्टीप्लिकेशन में चीज़ें बाहर भी आनी चाहिए। तो अगर आप यहाँ पर ए से मल्टीप्लाई करते हैं, ए से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ क्या, क्या करना पड़ेगा, ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए से डिवाइड भी करना पड़ेगा, ठीक है। अब ए से मल्टीप्लाई कर लिया हमने, one by A into A होता है वन, वन ए स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आएगा ए क्यूब और ये ए बी सी हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पर बी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये आपका वन हो जाएगा, ये बी क्यूब हो जाएगा और ये बी ए सी हो जाएगा। अब हम सी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये हो जाएगा सी, ये कैंसिल हो जाएगा तो वन बनेगा, C into one by C is one, ये आपका सी क्यूब और ये आपका सी ए बी। अब क्या करेंगे, इस कॉलम से सी वन से सी थ्री कॉलम है, इससे ए बी सी बाहर ले लेंगे, ले सकते हैं आप आराम से क्योंकि कॉमन है तो बाहर ले सकते हैं, स्केलर मल्टीप्लिकेशन है, तो इससे ए बी सी बाहर ले लेंगे। तो ए बी सी बाहर लिया, ए बी सी नीचे था ही, क्या बना one one one, A cube B cube C cube, और ये बना आपका A B C A B C A sorry sorry one one one. अब आप देखिए ये कॉलम ये कॉलम एक जैसी है, चाहे तो आपको जैसे मैंने पहले बताया इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके जीरो जीरो दिखा दीजिए, या फिर यहीं बता दीजिए क्योंकि दो कॉलम सेम है तो ये इसका डिटर्मिनेंट जीरो होगा। ऐसे करना है इसको, राइट। तो मैं इसको हटा देता हूँ, या एक काम करते हैं, ओके हम ले रहे हैं, अब यहाँ पर ये वाला तो हमने कर लिया। अब नेक्स्ट वाला देखते हैं, नेक्स्ट वाला कैसे होगा। ये तरीका मैंने आपको बता दिया क्या करना है आपको। यहाँ पर आ जाइए, ये ये जो है A plus B, two A plus B, three A plus B, इसका जो आसान तरीका है वो ये है कि किसी तरीके से आप इससे बी हटा दीजिए, किसी तरीके से इसका इसका बी हटा दीजिए, इसका बी हटा दीजिए, राइट। तो इसको हम अलग अलग तरीके से कर सकते हैं। या तो हम पहले इन दोनों को माइनस करें, इन दोनों को माइनस करें, या इन दोनों को माइनस करें, इन दोनों को माइनस करें। तो एक एक स्टेप बताता हूँ, ये ध्यान रहेगा ना आपको, इसी को कर रहे हैं। सबसे पहला स्टेप जो हम करेंगे, आर वन में चेंज कर रहे हैं R one minus R two.
मतलब आर वन में ही चेंज होगा और इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, या ये कहें कि आर वन में चेंज करेंगे आर टू माइनस वन ताकि नेगेटिव में ना आए। वरना अगर हम इसको जैसे मैं अगर ए प्लस बी से हटाता हूँ टू ए प्लस बी को, तो a plus b minus two a minus b बनेगा, ये माइनस ए और बी हट जाएगा तो माइनस में आएगा, हम नहीं चाहते माइनस में आए, इसलिए R two minus R one किया, R one minus R two भी कर सकते थे। तो देखिए सबसे पहले क्या आएगा, ये two a plus b minus a plus b, एक बता देता हूँ आपको, two a plus b minus a minus b, तो ये आपका बी बी तो कैंसिल हो जाएगा, टू ए माइनस ए ए हो जाएगा, यहाँ पर ए आएगा। अब इनको माइनस करेंगे, three a plus b minus b, b b तो कैंसिल हो जाएगा, three a minus two a a, अब इसमें भी बी बी कैंसिल हो जाएगा, four a minus three a आपका हो जाएगा ए, ये हो गया। अब मैं सारा नहीं लिख के, क्योंकि बार बार लिखना पड़ेगा, मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ, बाकी सब सेम रहेगा ऐसे। अब हम are to में चेंज कर रहे हैं, are to में क्या चेंज कर रहे हैं, R three minus R two, मतलब अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट किया जाएगा। तो अब four a plus b minus two a plus b, four a plus इसमें बी भी कैंसिल हो जाएगा, four a minus two a का टू ए आ जाएगा, five a plus b minus three a plus b, तो इसमें क्या बनेगा, बी भी कैंसिल, टू ए ही बनेगा। Six a plus b minus four a plus b, तो बी भी कैंसिल हो जाएगा, आपका टू ए आ जाएगा, नीचे वही रहेगा, नीचे में कोई चेंज नहीं। और आप इससे टू कॉमन ले सकते हैं, मैंने कहा ना आपसे आराम से टू कॉमन ले सकते हैं, तो टू कॉमन ले लिया, लेकिन टू कॉमन लेते ही आप देखेंगे कि ये रो और ये रो दोनों रो क्या होगी, ए ए ए ए ए, लेकिन दोनों रो आर वन और are to दोनों आपके बराबर है। जब दोनों रो या दो कॉलम बराबर होते हैं तो इसका मतलब डिटर्मिनेंट आपका जीरो आता है। ये हो गया। अब हम बढ़ रहे हैं इसकी तरफ, तीसरे की तरफ, तो मैं इसको क्लियर कर रहा हूँ। तीसरे पे आ रहे हैं, तो तीसरे का तरीका यह है कि या तो आप इसको अलग करके कर लीजिए, या फिर इसको जैसे ये है ना one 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 A A A A square B square C square एक हो जाएगा, one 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 A B C और B minus B C minus A C और माइनस ए बी एक हो जाएगा, या तो ये कर लीजिए। दूसरा तरीका इसका ये है कि इसको हम यहीं पे करते हैं और यहीं से हम माइनस कर देंगे दो इसके, जैसे वन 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 है ना, इसके रो और कॉलम को हम किसी तरीके से दो को जीरो कर देंगे। कैसे करना है देखिए, ये रो वन है इसकी, ये रो टू है इसकी, ये रो थ्री है। सबसे पहले हम कर इसको ध्यान रखिएगा, या यहाँ पर देख लीजिए चाहे तो। हम सबसे पहले इसमें कर रहे हैं रो वन में चेंज कर रहे हैं row one minus row two, row one में चेंज होगा वन माइनस वन, डायरेक्ट लिख रहा हूं मैं zero, A minus B A minus, A square minus A B minus B square minus A C, तो यहाँ कर देते हैं A square minus B C minus B square plus A C. तो आपको क्या बनेगा, ये इसमें प्रॉपरली लेना पड़ेगा क्योंकि इसमें कुछ बन तो रहा नहीं है, तो हम लिख देते हैं इसको A square minus B square plus A C minus B C. अब यहाँ आइए, ये वाला दूसरा नहीं, दूसरा बार बार लिख नहीं रहा हूँ, डायरेक्ट बता दे रहा हूँ। अब are to में चेंज करेंगे R two minus R three, क्योंकि हमको इनको जीरो बनाना है, तो वन माइनस वन जीरो और R two minus R three किया है तो बी माइनस सी यहाँ पर आ जाएगा और ये आएगा B square minus A C minus C square plus A B. तो इसको लिख सकते हैं B square minus C square और plus A B minus A C, ऐसे लिख सकते हैं इसको। नीचे का सेम रहेगा वन सी और C square minus A B. अब आप देखिए इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, ये ए माइनस बी और इसमें से इस, इसको मैं बता रहा हूँ और ये इसको बता रहा हूँ, ये है A square minus B square plus, इसमें हम सी कॉमन ले रहे हैं, इसको कैसे लिख सकते हैं A minus B A plus B plus C A minus B. अब इन दोनों से ए माइनस बी कॉमन ले रहे हैं तो क्या बचता है A plus B plus C, A plus B plus C. तो यहाँ बनेगा आपका zero zero one A minus B, B minus C, C, और ये बन गया आपका ए माइनस बी और A plus B plus C. इसी तरीके से इसको कर रहे हैं, इसका बता रहा हूँ मैं। तो ये होगा B square minus C square को डायरेक्ट लिख देते हैं B minus C B plus C plus, यहाँ से ए कॉमन ले रहे हैं, बी माइनस सी आएगा। अब इस दोनों से बी माइनस सी कॉमन ले लेंगे तो बी माइनस सी आ गया आपका, आपका क्या बना A plus B plus C यहाँ भी बन गया। नीचे क्या आया आपका C square minus A B. अब इससे हम ए प्लस बी कॉमन तो ले नहीं सकते क्योंकि A plus B plus C आ रही है, आ ही रहा है, तो इसका कुछ कर नहीं सकते। अब इसको हमको ओपन करने के लिए कोई और तरीका हमारे पास बन नहीं रहा है, या तो हम क्योंकि ये ए, हाँ इससे ए माइनस बी ले सकते, सॉरी गलती मैंने गलती कर दी, हाँ इससे A minus B A minus B common ले सकते हैं क्योंकि ये ए माइनस बी यहाँ कॉमन लेंगे, ये बनेगा वन, ये बनेगा one, A minus B common ले लिया, बी माइनस सी कॉमन ले लिया, okay A minus B B minus C यहाँ आ गया zero zero one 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 C और A plus B plus C, A plus B plus C और C square minus A B. अब इसमें देखिए कि क्या हमारे पास ऐसा कोई तरीका है जिससे हम इसका डिटर्मिनेंट ऐसे निकाल सकते हैं, खोल सकते हैं? है। क्यों? क्योंकि ये zero one A B C और ये zero one A B C दोनों रोज क्या हुई, एक जैसी हो गई, राइट। दो रोज एक जैसी होती हैं तो इसका मतलब डिटर्मिनेंट जीरो होता है। हो गया, बगैर खोले हो गया।
अब नेक्स्ट वाला ये है, ये आप कर लेंगे, ये भी कर लेंगे, ये भी कर लेंगे। अब अगर चाहें तो क्योंकि डिटरमिनेंट निकालना अब आसान है ना, हम ये वाला देख लेते हैं, ये सब तो आप कर लेंगे क्योंकि इसमें 49 है, सिंपल आप, आपको इसमें से कुछ नहीं करना है, इसमें केवल ये देखना है मल्टीपल क्या है और वो बाहर ले लेना है। ये भी आप कर लेंगे। ये वाला मैं बता रहा हूँ आपको, जीरो एक्स वाई, तो इसको लेते हैं zero X Y minus X zero Z और minus Y minus Z zero. चलिए साहब, हम क्या करते हैं, X Y Z by X Y Z कर देते हैं। ये क्यों किया, क्योंकि ये वन ही है। अब हम क्या करेंगे कि इस पूरे से, ये ऊपर वाले से, ये जो आपको दिख रहा है इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे z, क्योंकि इसमें z नहीं है। समझ में आया क्या किया हमने, इसमें z नहीं है तो हम ऊपर वाले से z मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो जब ये मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाला चला जाएगा, तो ये आपका z से मल्टीप्लाई हो गया, ये भी z से मल्टीप्लाई हो गया। फिर हम z चला गया। अब हमने यहाँ पर आपको y नहीं दिख रहा है तो यहाँ y से मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ आपको क्योंकि एक्स वाई जेड है, एक बार हमने z अंदर ले लिया तो उसको हटा देंगे, एक बार y ले लिया तो इसको हटा देंगे, एक बार x, ये x हो गया, ये x हो गया, ये ज़ीरो रहेगा, ये हो गया। अब इससे हमें फ़ायदा क्या हुआ, इससे हमें ये फ़ायदा हुआ कि हम कोई ये जो रो है, रो वन, इसमें क्या चेंज करेंगे, row one plus row two plus row three, यानी कि ज़ीरो, ये वाला क्या आएगा, X Z plus Y Z, मतलब X Z, X Z plus Y Z, row, row में को ऐड कर रहे हैं, सॉरी इसको ऐड कर रहे हैं। ज़ीरो और माइनस एक्स वाई क्या हो जाएगा, हम, हम कर क्या रहे हैं कि इन तीनों को जोड़ रहे हैं, तो हम ये तीनों को जोड़ेंगे तो क्या आ रहा है, माइनस एक्स वाई और माइनस वाई एक्स, एक ही बात है, तो माइनस टू एक्स वाई हो गया। इन तीनों को जोड़ेंगे तो minus two, minus two Z X, two Z X, इसको जोड़ेंगे तो आपका आएगा टू, नहीं इसको जोड़ेंगे तो ज़ीरो आएगा। एक्स जेड और माइनस जेड एक्स क्या होता है, ज़ीरो होगा। ये Y Z plus Z Y ये बनेगा टू वाई जेड, बाकी ऐसे रहेगा। अब इसमें बाकी सेम ऐसे रहेगा। अब हम रो वन, रो वन में फिर से चेंज करेंगे। पहले मैं लिख दूँ minus X Y zero Z Y, ये minus Y X minus Z X zero. अब देखिए क्या कर रहे हैं, हम रो वन में चेंज कर रहे हैं। रो वन में क्या चेंज करेंगे, ट्वाइस इसका लेंगे, किसका, रो टू का, इसका ट्वाइस लेंगे और इसके साथ फिर जोड़ सब्ट्रैक्ट करेंगे। देखिए कैसे, माइनस टू एक्स वाई है ये ये रो वन का आइटम है, इसमें माइनस करेंगे ट्वाइस इसका, टू इंटू माइनस कर रहे हैं, minus two into X Y, minus minus two into X Y, right. अब माइनस कर रहे हैं क्योंकि माइनस है, ये ऑलरेडी माइनस था तो ये प्लस हो जाएगा, तो ये कैंसिल हो जाएगा, क्लियर। तो आपका ये जीरो बनेगा। दूसरा भी बता देता हूँ कैसे। हम क्या कर रहे हैं, इससे इसका ट्वाइस करके माइनस कर रहे हैं तो कोई तो फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो जीरो रहेगा। ये टू वाई जेड है, इसमें माइनस कर रहे हैं इसका ट्वाइस करके, दोनों two Y Z two Y Z zero हो जाएगा, बस बाकी वैसे लिख दीजिए जेड एक्स जीरो। अब देखिए पूरी एक रो जीरो आ गई, इसका मतलब डिटर्मिनेंट जीरो हो गया इसका। ऐसे करना है। ओके, अब इसमें से ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ये तीनों हो गए, ये और ये, ये दोनों हम करेंगे अगली बार, ये वाले दोनों मैं करके बताऊंगा इसको। तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।